एलाव फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में मैं यूट्यूब को मुबाइल फॉन पर डेस्क्टोप मोट पर ओपन करने का सही तरीका बताऊंगा तो फ्रेंट्स इस वीडियो को आन तक जरूर देखें बिल्कुल इसकीप ना करें क्योंकि इस वीडियो में मैंने जो भी तरीका बताया है सबसे बेस्ट सबसे सांदार और सबसे असान तरीका है तो चलिए मैं लिए चलता हूं मुबाइल स्क्रीन पर आगे बढ़ने सब्सक करें और बेल आइकोन को दबाए ताकि मेरी हर आने वाली नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं और भि 10 को फ्रेड्स मुबाइल फोन पर यूट्यूप को डेस्क्टॉप मोड़ पर ऑपन करने के लिए सबसे पहले गूगल एक की वी ब्रॉजर एप को इंस्टॉल कर लें इंस्टॉल करने के लिए चलिए सबसे पहले Google Play Store एप को ओपन कर लेते हैं आप चाहे तो मैंने एप का लिंक डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा है वहां पर से आप किलिक करके डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं तो चलिए Google Play Store एप थे ओपन हो चुका एप साब सब्सक्रिपर लेते हैं किलिक करने के बाद सिम्पल सी यहाँ पर टाइप करें की वी कुछयिंगर करने कंने के बाद सब्सक्रिखने करने का इस तरह से बाद में भी open कर सकते हैं, तो चलिए वापस चलते हैं, बाद में open कर लेंगे, वापस चलने के बाद, अब कीवी ब्राउजर एपको open कर लेते हैं, एपको open करने के बाद इस तरह से interface कुल कर आएगे, interface कुलने के बाद, आप चाहे तो screen के उपर ही नजर आ रहे है, youtube.com वाले option पर होले option पर किलिक कर के आप, youtube को open कर सकते हैं, या फिर आप सर्च बार पर किलिक करकेίζete भी आप type कर के सर्च कर सकते हैं, यूट्यूब को. तो चलिए type करके ही search कर लेते हैं, टाइप करने के बाद सर्च कर लें, सर्च करने के बाद इस तरह से इंटरफेस खुल कर आएगा इंटरफेस खुलने के बाद नीचे की और नजर आ रहे है यूट्यूब वाले अप्शन पर किलिक करने के बाद इस तरह से यूट्यूब ओपन होकर आ जाएगा अब इसे desktop mode पर open करने के लिए उपर की ओर right side में corner के पास नजर आ रहे है three dot पर click करें click करते ही इस तरह से बहुत सारा option आ जाएगा option आने के बाद अब आप desktop site वाले option के उपर ही click कर दे click करने के बाद थोड़ी देर wait करें वेट करने के बाद इस तरह से खुलने लगेगा तो फ्रेंट्स देख सकते हैं फाइनली YouTube desktop mode पर open हो चुका है अगर आपने login नहीं किया है तो आप यहाँ पर login कर लें देख सकते हैं मैंने पहले ही login कर रहा है तो आप login करने के लिए उपर की ओर right side में नजर आ रहा है देख सकते हैं कि जैसे कि हमारे चैनल का logo आ रहा है इस पर click कर दें जो की red color का है इस पर click कर दें click करने के बाद इस तरह से option आएगा यहाँ पर आप click करके आप अपना email ID और password डाल कर login कर लें आप इस तरीके को इस्तमाल करके आप भी YouTube को desktop mode पर अपने mobile phone पर open कर सकते हैं मेरी यह जानकारी कैसी लगी अगर अच्छी लगी तो like, comment और share करें अगर आप हमारे इस चैनल में नाए है तो subscribe करें और bell icon को दबाएं ताकि मेरी हार आने वारे नए वीडियो क्रोटिफिकेशन आपके पास आती रहे तब तक के लिए जैहिंद वंदे मातराम